नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं OMH News. Arvind Kejriwal, आपने एक कहावत तो सुनी होगी कि हाथ को लगा लेकिन मुंह को ना आया। ये कहानी, ये एक तरीके से कहावत Arvind Kejriwal पर एकदम सटीक बैठती है। ये वही Arvind Kejriwal हैं जो कि अपने आप को जनता का मुख्यमंत्री कहलाना पसंद करते थे। ये वही Arvind Kejriwal है जो शुरुआती समय में दिल्ली सचिवालय नीले वैगनार में जाते थे, नीली कमीज पहन के, नीले कलर ढक्कन वाला रेनॉल्ड्स पेन जेब में लगाकर। और आज यही Kejriwal हैं जो कथाकथित तौर पर सैकड़ों करोड़ों के भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में बंद हैं। तिहाड़ जेल के सरकारी मेहमान बने हुए हैं Arvind Kejriwal. लेकिन Arvind Kejriwal के नेता लगातार कह रहे हैं कि हमारे नेता तो कट्टर ईमानदार आदमी हैं, हमारे नेता से ज्यादा तो ईमानदार कोई है ही नहीं, हमारे नेता को देख तो ईमानदारी भी शर्मा जाती है। ये तमाम तरह की बातें Arvind Kejriwal के नेता कर रहे हैं और करे भी क्यों ना, उनकी मजबूरी हो गई है। पहले कहते रहे कि Arvind Kejriwal एकमात्र ऐसे नेता हैं जो पीएम Modi को टक्कर दे सकते हैं, तो उसका हश्र तो आप लोगों ने देख लिया। 22 सीटें लड़ी और 3 पर चुनाव जीते। दिल्ली में जहां मौजूदा समय में सत्ता है, वो भी बहुत बड़े बहुमत वाली सत्ता, जिसने चुनावी कालखंड का एक नए, नया इतिहास लिखा था, इतने बड़े जनमत वाली सत्ता, उस दिल्ली में 4 सीटों पर आम आदमी पार्टी लड़ी और 4 में से एक भी ना जीत सकी। और उसी कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ी जिस कांग्रेस को वो भ्रष्टाचार की गंगोत्री कहने से नहीं चूकती थी। लेकिन हश्र क्या हुआ आपके और हमारे सामने है। 13 सीटों पर लड़ी पंजाब में, मात्र 3 सीटें जीती।
हरियाणा लड़ी, हरियाणा हार गई। और ये वो उन उन नेता का हाल है जो अपने आप को कट्टर ईमानदार नेता कहते थे। दर्शकों, नेताओं का प्रदर्शन, नेताओं की प्रासंगिकता, नेताओं की ईमानदारी का एक ही पैमाना है चुनावी देश में या उन देशों में जहां चुनाव होते हैं कि चुनावी राजनीति में उन्हें कितना बड़ा जनमत मिलता है। जितना बड़ा जनमत उतनी बड़ी स्वीकार्यता। यह सीधा प्रदर्शन का मापदंड है। चुनाव एक प्रतियोगिता तो है, बस फर्क यह है कि चुनाव के पेपर लीक नहीं होते। नहीं तो चुनाव में भी पेपर होते तो इन नेताओं का भी भविष्य लीक हो जाता या अधर में लटक जाता, जैसे यूजीसी नी ए, वो नेट और नीट के बच्चों का बत्तीस लाख बच्चों का लटका हुआ है। खैर, ये तो एक अलग विषय हो गया। लेकिन Arvind Kejriwal Arvind Kejriwal को जमानत मिली लोअर कोर्ट से, राउज एवेन्यू कोर्ट से जमानत दी गई। लेकिन हुआ क्या कि भैया ED पहुंच गया high court, ED high court पहुंच गया तो हाई कोर्ट ने कहा कि ठीक है, जब तक ये केस चलेगा, ED का हम पक्ष सुनेंगे, तब तक कोई जमानत नहीं मिलेगी, चुपचाप रहो तिहाड़ में। अब क्या कर सकते थे, बेबसी, लाचारी और सरकारी कोर्ट का आदेश, तो सरकार बेचारे जेल में ही रह गए। अब जैसे तैसे उम्मीद थी Supreme Court से, तो भाई सर्वोच्च अदालत भी पहुंच गए। तो सर्वोच्च अदालत ने भी Kejriwal साहब की उम्मीदों पर, मंसूबों पर पानी फेर दिया। सर्वोच्च अदालत ने कहा कि ज्यादा हड़बड़ाओ मत, इंतजार करो, अभी चल रही है कोर्ट में प्रक्रिया, हाई कोर्ट सुन रहा है मामला। तो Supreme Court ने कह दिया कि भैया हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार करिए, और इसके साथ ही सुनवाई को 26 जून तक टाल दिया है। हालांकि Supreme Court ने दिल्ली उच्च न्यायालय पर एक बड़ी बड़ी टिप्पणी भी की और आमतौर पर इस तरह के फैसले सुरक्षित नहीं रखे जाते हैं। उन्होंने कहा, कथित शराब घोटाले में गिरफ्तार Arvind Kejriwal ने ट्रायल कोर्ट से मिली जमानत पर हाई कोर्ट की अंतरिम रोक को Supreme Court में चुनौती दी थी और जस्टिस मनोज मिश्रा और जस्टिस एसवीएन भट्टी की अवकाशकालीन बेंच ने Kejriwal की याचिका पर संक्षिप्त सुनवाई की। बहुत बड़ी सुनवाई नहीं की दर्शकों, छोटी सुनवाई की। और आखिर सबके मन में प्रश्न है कि जब लोअर कोर्ट से जमानत मिल गई थी तो फिर आखिर क्यों रोका गया Arvind Kejriwal की जमानत को हाई कोर्ट में तो आपको बता दें कि ED ने कहा है कि उसके पास पुख्ता और नए सबूत हैं और ED ने गोवा में आम आदमी पार्टी के नेताओं के दर्ज बयानों का भी हवाला दिया। इस बीच Delhi Sarkar ने झूठे साक्ष्य गढ़ने के आरोप लगाए हैं। दिल्ली हाई कोर्ट में Kejriwal की जमानत को चुनौती देने वाली याचिका पर ED ने सोमवार को अपना लिखित जवाब दाखिल किया है। ED ने कहा है कि उनके पास Kejriwal के के खिलाफ पुख्ता साक्ष्य हैं, नए साक्ष्य भी एकत्रित किए गए हैं और Kejriwal को जमानत पर रिहा नहीं किया जा सकता। ED ने 29 पेज में अपना लिखित जवाब दाखिल किया। हाईकोर्ट ने दोनों पक्षों को 24 जून की शाम तक जवाब दाखिल करने को कहा था। अदालत इस मामले में मंगलवार तक अपना फैसला सुना सकती है। तो ये पूरे कारण है दर्शकों कि Arvind Kejriwal को उच्च न्यायालय से जमानत नहीं मिल पा रही। ED ने ऐसा वाटर टाइट केस बांधा है कि Arvind Kejriwal के लाखों रुपए लेने वाले महंगे वकील Arvind Kejriwal को बेगुनाह साबित नहीं कर पा रहे हैं। तो ये तमाम तरह के कारण हैं जिसकी वजह से Arvind Kejriwal जेल में बंद है और बाहर आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि भैया हमारे नेता कट्टर ईमानदार हैं, लेकिन सुचिता कथित तौर पर आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal कहीं ना कहीं खो चुके हैं। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए OMH News.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।